वो हैरान रह गई। वो उस नौजवान से पहले भी मिल चुकी थी। ये गौतम था। गौतम, गौतम उठो। वो गौतम के गालों पर थप्पड़ मारते हुए बोली। लहजे से परेशानी टपक रही थी, लेकिन गौतम पूरी तरह से बेहोश था। जगह जगह से उसके जिस्म से खून बह रहा था। ये राजू कमबख्त कहाँ रह गया? शांति गुस्से से बोली। फिर वो उठी और बाजुओं से पकड़कर गौतम को खींचने लगी। शांति का काफ़ी जोर लग रहा था, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारी और बड़ी मुश्किल से गौतम को तख्त तक ले आई। उसने गौतम को वहीं छोड़ा और फिर बाहर जाकर दरवाजे की कुंडी लगा दी। वो वापस कमरे में आई। अभी वो गौतम को तख्त पर लिटाने के लिए सोच ही रही थी कि बाहरी दरवाजे पर दस्तक हुई। लगता है राजू आ गया, उसने कहा और तेज़ी से कमरे से बाहर निकल आई और तेज़ी से कमरे से बाहर निकलकर बाहरी दरवाजे की तरफ बढ़ी। क, क, कौन? उसने सावधानी से पूछा। मैं हूँ बीबी जी। बाहर से राजू की आवाज़ आई तो शांति ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। राजू के हाथों में खाने पीने का सामान मौजूद था। तुम ऐसा करो, ये सामान इस टेबल पर रख दो, उसने कहा तो राजू ने सामान टेबल पर रख दिया। आओ मेरे साथ। इतना कहकर शांति कमरे की तरफ बढ़ गई। राजू भी उसके पीछे चल पड़ा। कमरे में पहुंचा तो हैरत से शांति का मुंह तकने लगा। ये कौन है बीबी जी? राजू घबरा सा गया। ये गौतम है, शायद उस भेड़िए ने इस पर हमला किया है। क्या तुम यहाँ किसी हकीम वगैरह को जानते हो? शांति ने बताते हुए सवाल किया। जी, जी, जी हाँ, जानता हूँ हकीम को। ल, ल, लेकिन राजू बात करते करते रुका। लेकिन क्या राजू? शांति उसकी तरफ देखते हुए तेज लहजे में बोली। ल, लेकिन वो आएगा नहीं, राजू ने बताया। किस लिए नहीं आएगा? वो हकीम किस लिए बना था? शांति को गुस्सा आ गया। ये बात नहीं है बीबी जी, राजू ने फिर बात अधूरी छोड़ी। तो आखिर बात क्या है? तुम पहेलियां क्यों बुझवा रहे हो? वो तंग आकर बोली। रात बहुत हो गई है और वैसे भी लोग भेड़िए की वजह से बाहर नहीं निकलते, इसलिए वो हकीम मेरे साथ नहीं आएगा, राजू ने सफाई दी। तुम कोशिश तो करो, इसका बचना बहुत ज़रूरी है, जाओ कोशिश तो करो, वो मिन्नत भरे लहजे में बोली। ठीक है बीबी जी, राजू ने हथियार डालते हुए कहा। अच्छा पहले इसे तख्त पर लिटाने में मेरी मदद तो करो। फिर दोनों ने मिलकर गौतम को उठाकर तख्त पर लिटा दिया। राजू बाहर जाने लगा तो शांति ने उसे आवाज़ देकर रोका।
ऐसा करो राजू, दूसरे कमरे में तलवार पड़ी है, वो ले जाओ। राजू मुस्कुराया और दूसरे कमरे में चला गया तलवार लेने के लिए। फिर उसके जाने के बाद शांति ने बाहर दरवाजे की कुंडी लगाई और किचन में आई। एक बर्तन में उसने पानी गर्म किया और छोटा सा कपड़ा लेकर कमरे में आ गई। उसने कपड़ा पानी में अच्छी तरह भिगोया और गौतम के मुंह से खून साफ करने लगी। इसी तरह गौतम के जिस्म से बाकी खून के धब्बे साफ किए। थोड़ी देर बाद राजू आखिरकार हकीम को ले आया। हकीम साहब, भगवान के लिए इसे बचा लीजिए, इसका बचना बहुत ज़रूरी है। शांति जल्दी से बोली, बेटी मैं सिर्फ कोशिश कर सकता हूँ, बाकी ज़िंदगी और मौत ऊपर वाले के हाथ में है। इतना कहकर गौतम की तरफ हकीम बढ़ा और उसे देखने लगा। नौजवान, इसके कपड़े उतारने में मेरी मदद तो करो और बेटी ज़रा बाहर तो जाना। हकीम ने पहले राजू और फिर शांति की तरफ देखते हुए कहा और शांति हाँ में सर हिलाकर बाहर निकल गई। वो परेशानी से बाहर टहलती रही। आधे घंटे के बाद हकीम और राजू बाहर आ गए। बेटी, मैंने जड़ी बूटियों का लेप उसके जिस्म पर अच्छी तरह कर दिया है। उम्मीद है उसे सुबह तक होश आ जाएगा। होश में आते ही ये दवा इसे दे देना, मैं सुबह इसे देखने ज़रूर आऊँगा। हकीम ने इतना कहकर दवा की एक पुड़िया शांति को दे दी। हकीम साहब, आपके पैसे? शांति ने पूछा। बेटी बाद में, पहले नौजवान की जान बच जाए जो बहुत कीमती है, पैसे वगैरह तो बाद में। हकीम ने मुस्कुराते हुए कहा तो शांति भी खुशी से मुस्कुरा उठी। शुक्रिया हकीम साहब, उसने मुस्कुराते हुए कहा। चलो बेटा, अब मुझे छोड़ आओ। राजू ने हाँ में सर हिलाया और हकीम के साथ चल पड़ा। शांति ने दरवाज़ा बंद किया और गौतम के पास आकर बैठ गई। गौतम के पूरे जिस्म पर दवा का लेप था। शांति तख्त के पास पड़ी कुर्सी पर बैठ गई। थोड़ी देर बाद राजू भी आ गया। राजू, तुम ऐसा करो, अपने कमरे में जाकर सो जाओ, मैं गौतम के पास बैठी हूँ। शांति ने कहा तो राजू ने हाँ में सर हिला दिया और चला गया। बीबी जी उठिए, उस नौजवान को होश आ गया है। राजू ने शांति को सोते से उठाया। वो आंखें मलती हुई उठी। उसने गौतम की तरफ देखा तो वो वाकई होश में आ चुका था और उसी की तरफ देख रहा था। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? शांति ने पूछा। पहले से बेहतर, गौतम ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। शांति भी मुस्कुरा पड़ी। राजू, तुम ऐसा करो, गरम दूध में ये दवा डालकर गौतम को दो। शांति ने दवा की पुड़िया राजू की तरफ बढ़ाई और राजू पुड़िया लेकर कमरे से बाहर निकल गया। गौतम, मैं अभी आती हूँ, इतना कहकर शांति उठ खड़ी हुई।
थोड़ी देर बाद वो फ्रेश होकर बाथरूम से बाहर निकली। राजू गौतम के पास ही खड़ा था। राजू, मेरे और गौतम के लिए नाश्ता तैयार करो और हाँ, अपने लिए भी। शांति ने कहा तो राजू हाँ में सर हिलाकर कमरे से बाहर निकल गया। गौतम दूध ख़त्म कर चुका था। शांति तख्त के पास पड़ी एक कुर्सी पर बैठ गई। अब कैसा महसूस कर रहे हो? उसने पूछा। दूध पीकर काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ, गौतम ने कहा तो शांति मुस्कुरा दी। रात तुम काफ़ी ज़ख्मी थे, बस भगवान की कृपा से बचे हो, उसने बताया। मेरा मकसद पूरा हो चुका है, अब मौत भी आ जाए तो कोई गम नहीं। शांति की तरफ देखते हुए गौतम बोला। क्या मतलब? शांति हैरानी से बोली। हाँ, आज मेरा मकसद पूरा हो चुका है, आज मुझे दिली खुशी मिल गई है। गौतम के लहजे में वाकई खुशी शामिल थी। ऐसा क्या मिल गया तुम्हें? शांति भी खुश होते हुए बोली। इससे पहले कि गौतम कुछ बताता, राजू नाश्ते की ट्रे लिए अंदर दाखिल हुआ। हाँ तो पहले नाश्ता फिर बातें, शांति ने कहा तो गौतम मुस्कुरा दिया। दोनों नाश्ता करने लगे। नाश्ते से फ्री होने के बाद शांति ने राजू को आवाज़ दी। राजू अंदर आया तो शांति ने कहा, राजू ये बर्तन ले जाओ और हकीम साहब को बुला लाओ। जी अच्छा, राजू ने कहा और बर्तन समेट कर बाहर निकल गया। काफ़ी अच्छा नाश्ता तैयार किया इसने, गौतम ने कहा। हाँ काफ़ी मेहनती है, शांति ने कहा। अरे याद आया, तुम अपने किसी मकसद के बारे में बता रहे थे। हाँ, मैंने उस आदमखोर भेड़िए को ख़त्म कर दिया, ख़त्म कर दिया मैंने उसे, गौतम ने बताया। क्या? शांति हैरत से जैसे चिल्लाई। हाँ, अब वो भेड़िया इस दुनिया में नहीं रहा, मैंने उसे ख़त्म कर दिया, गौतम ने रौब से कहा। ओ, ये तो बड़ी खुशी की बात है, शांति खुशी के मारे चिल्लाते हुए बोली। इसका मतलब है लोगों को उस आदमखोर भेड़िए की वहशत से छुटकारा मिल गया है। अब वो आज़ादी से घूम फिर सकते हैं, चैन से ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल, गौतम ने मुस्कुराते हुए कहा। बहुत खुशी हुई ये सुनकर, शांति ने कहा। उसी वक्त बाहरी दरवाजे पर दस्तक हुई। शांति उठी और कमरे से बाहर निकल आई। वापस कमरे में आई तो उसके साथ हकीम साहब और राजू थे। नमस्ते, हकीम ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। नमस्ते, गौतम ने हाथ जोड़कर जवाब दिया। हाँ तो नौजवान, अब कैसा महसूस कर रहे हो? हकीम ने गौतम से पूछा। भगवान की कृपा से बेहतर हूँ, बल्कि बहुत बेहतर महसूस कर रहा हूँ, गौतम ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया।
हकीम साहब ने अपने कंधे से लटकते थैले को उतारा और उसमें से प्लास्टिक की एक छोटी सी डिबिया निकाली और शांति की तरफ बढ़ाते हुए कहा, बेटी ये खास जड़ी बूटियों की दवा है, इसके जख्मों पर लगाती रहना, भगवान ने चाहा तो जल्द ही सारे जख्म भर जाएंगे। शांति ने हाथ बढ़ाकर वो डिबिया पकड़ ली। बेटा तुमने ये तो बताया ही नहीं कि तुम्हारे साथ ऐसा क्या हुआ जो तुम इतने जख्मी हो गए। हकीम साहब ने पूछा तो गौतम ने सारी बात उन्हें बता दी। क्या ये ये वाकई? मेरा मतलब है ऐसा हुआ? हकीम साहब हैरत और खुशी के मारे बोले, हाँ हकीम साहब, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, इसीलिए तो मैं जिंदा बच गया हूँ। अगर वो khoonibhediya जिंदा होता तो अब तक मैं दूसरी दुनिया में पहुंच गया होता। इसका मतलब है वो आदमखोर भेड़िया अपने अंजाम तक पहुंच गया। हकीम साहब इतना कहकर उठ खड़े हुए। अच्छा अब मैं चलता हूँ। राजू, हकीम साहब को छोड़ आओ, शांति ने कहा। अरे नहीं बेटी, रहने दो, अब तो ये खुशखबरी मैं सारे गांव वालों को जाकर सुनाता हूँ। हकीम साहब के लहजे में बेपनाह जोश था। हकीम साहब आपके पैसे, शांति उठते हुए बोली। बेटी रहने दो पैसे, ये नौजवान ठीक हो गया, मुझे मेरे पैसे मिल गए, और वैसे भी इसने बहादुरी का काम किया है और भगवान की तरफ से ये हमें बचाव का जरिया मिला उस आदमखोर भेड़िया से। हकीम साहब खुश होते हुए बोले और साथ ही वो कमरे से बाहर निकल गए। इसके आगे क्या हुआ ये जानने के लिए सुनिए इस कहानी का अगला episode.